अगर आप व्रत में हल्का फुल्का और टेस्टी नाश्ता करना पसंद करते हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आप व्रत में सेंधा नमक का इस्तेमाल करते हैं या फिर कोई किसी भी प्रकार का नमक इस्तेमाल करते हैं तो इस रेसिपी को बना सकते हैं। ये इसका टेस्ट एकदम फ्रेंच फ्राई के जैसा होता है। तो चलिए बनाते हैं। उससे पहले अगर मेरी वीडियो आप लोग को पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं। टेस्टी नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए आलू। तो देखिए मैं यहाँ तीन बड़े साइज के आलू को इस तरीके से छोटे छोटे पीसेज में काट ली हूँ। सबसे पहले आलू को धो के अच्छे तरीके से छील लीजिएगा और इतने छोटे छोटे पीसेज में काट लीजिएगा। काटने के बाद भी दो से तीन पानी आलू को अच्छे तरीके से धो लीजिएगा ताकि आलू अच्छे तरीके से साफ़ हो जाए। और आलू को पानी में डाल कर रखिएगा ताकि आलू बिल्कुल भी काला नहीं हो। तो जितने छोटे छोटे आपके मन हो उतने छोटे छोटे आप इसके पीसेस को काट सकते हैं। यहाँ कढ़ाई में रखी हूँ पानी को गर्म होने के लिए। तो मैं यहाँ दो कप के करीब पानी डाली हूँ और पानी जब अच्छे तरीके से गर्म हो जाए तो इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा नमक, आधा छोटा चम्मच के करीब नमक डाल के इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर दीजिएगा। अब मैं इसमें डालूँगी आलू। तो आलू को छान के डालिएगा ताकि आलू का जो गंदा पानी है वो इसमें ना आए। तो आलू को जब छान के हम डालेंगे तो ये पानी भी हमारा गर्म रहेगा। तो बस आलू को हमें बस दो मिनट के लिए पकाना है, इससे ज़्यादा हम आलू को नहीं पकाएंगे। तो गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रख के आलू को बस दो मिनट के लिए पका लें। तो देखिए अब दो मिनट हो चुका है और आलू हमारा फिफ्टी परसेंट कुक हो चुका है। इससे ज़्यादा हमें आलू को कुक नहीं करना है। तो इस तरीके से हम आलू को छान के एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे। आलू को निकालने के बाद आलू को बस हमें थोड़ा सा ठंडा करना है, ज़्यादा ठंडा आलू को मत कीजिएगा। अब मैं इसमें डालूंगी तीखे के लिए हरी मिर्च। तो मैं यहाँ तीन से चार हरी मिर्च को एकदम बारीक बारीक काट ली हूँ। अब मैं यहाँ डालूंगी थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। कोशिश कीजिएगा कि हरा धनिया का आप डंठल भी डालें, उससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अब मैं इसमें डाल दूँगी हरा धनिया डालने के बाद अब मैं इसमें डालूंगी आधा छोटा चम्मच के करीब साबुत जीरा। और साबुत जीरा डालने के बाद मैं इसमें डालूंगी आधा छोटा चम्मच के करीब काली मिर्च। डालने के बाद अब मैं इसमें डाल दूंगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो नमक थोड़ा कम ही डालें क्योंकि हम आलू में पहले नमक डाल चुके हैं। अगर आप इस नाश्ते को व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप इसमें प्याज का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लहसुन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और चाट मसाला और गरम मसाला का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं इसमें डालूंगी तीन बड़े चम्मच के करीब अरारोट। अरारोट डालने से यह नाश्ता काफ़ी क्रिस्पी बनता है और व्रत में भी अरारोट खाया जाता है। तो अगर आप इसे व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप इसमें चावल का आटा भी डाल सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ तीन बड़े चम्मच अरारोट डालने के बाद इसको बिल्कुल अच्छे तरीके से मिक्स कर दी हूँ। अब मैं इसमें डालूंगी दो चम्मच के करीब पानी। ज़्यादा पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, बस दो ही चम्मच के करीब हमें पानी डालना है क्योंकि आलू गर्म है और गरम गरम में जब हम इसमें अरारोट डालेंगे तो आलू के ऊपर एक अच्छी सी कोटिंग हो जाती है। तो बस हमें दो ही चम्मच के करीब पानी डालना है और इसको बिल्कुल अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है। अगर चम्मच से आपको मिक्स करते हुए नहीं बन रहा है तो आप अपने हाथों से इसे मिक्स करें। हाथों को सबसे पहले थोड़ा सा गीला कर दें क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है। तो हाथों में जब थोड़ा सा पानी लगा के इसे मिक्स कीजिएगा तो बहुत आसानी तरीके से ये मिक्स हो जाता है। तो देखिए मैं इसे किस तरीके से मिक्स कर रही हूँ। अब चलिए हम बनाते हैं अपना नाश्ता। तो नाश्ता बनाने के लिए जब इस तरीके से आपके पास घर में ज़रूर छन्नी होगी तो इस छन्नी पे हम इस तरीके से इसे सेट कर देंगे और सेट करने के बाद इसे इस तरीके से फ्राई करना है।
कोशिश कीजिएगा कि इसे फ्राई करने के लिए चौड़े बर्तन का इस्तेमाल करें तो एक बार में आप यहाँ तीन से चार बना सकते हैं नाश्ते को। तो देखिए बस इस तरीके से चाकू की मदद से हम इसमें तेल में डाल देंगे और तेल में डालने के बाद इसे एक अच्छे तरीके से गोल शेप बना के हम तैयार करेंगे। बहुत आसान है। और देखिए जब तेल में डाल दीजिएगा और इसे गोल शेप में बना दीजिएगा तो बिल्कुल भी ये खुलते नहीं हैं। तो बहुत आसान है, आप इस रेसिपी को बना सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। ध्यान दीजिएगा कि इसे तेल में डालते समय आपको फटाफट से इसको शेप में करना होगा और कोशिश कीजिएगा कि एक दूसरे में ये बिल्कुल भी ना चिपके। तो बस गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम रखते हुए हम इसे बिल्कुल अच्छे तरीके से दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे, जब तक ये अच्छे तरीके से क्रिस्पी ना हो जाए। ये मुझे इसे फ्राई करते हुए करीबन तीन मिनट हो गया है और तीन मिनट में देखिए कितना अच्छा सा कलर आ गया है और आलू भी बिल्कुल अच्छे तरीके से पक चुका है। तो बस इसी तरीके से हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। अगर आप इस नाश्ते को व्रत के लिए बनाए हैं तो इसके साथ टमाटर की चटनी बना लें या फिर इसी तरीके से इसे एंजॉय करें। बहुत टेस्टी लगता है और काफ़ी क्रिस्पी भी लगता है। इसका टेस्ट एकदम फ्रेंच फ्राई के जैसा लगता है। तो देखिए कितना सुंदर ये देखने में ही बहुत सुंदर लगता है और खाने में काफ़ी क्रिस्पी लगता है। और देखिए आलू भी बिल्कुल अच्छे तरीके से पक चुका है। तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मेरी आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी।